सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हां, bell icon दबाना ना भूलें।
राधे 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 राधे।
मैं दिनेश कुमार श्रोत्रिय, बीनागंज तहसील चांचौड़ा, जिला गुना, मध्य प्रदेश से हूँ।
जी जी जी
महाराज श्री, एक चीज का समाधान मैं चाहता हूँ।
जी
गीता के नब्बे अध्याय में
जी
ये श्लोक है, भगवान कृष्ण अर्जुन को कह रहे हैं कि ये मानव देह अत्यंत दुर्लभ है,
जी
क्षणभंगुर है, नाशवान है और सुख रहित है।
जी।
वर्तमान समय में सभी सुख की चाहना करते हैं, कोई जानबूझ के दुख तो मांगता ही नहीं है। सुख की चाहना कर रहे हैं, बदले में मिल रहा है दुख। तो जब ठाकुर जी सुख रहित कह रहे हैं, फिर हम क्यों सब लोग प्रपंच में लगे हैं कि सुख मिले, जबकि उसका स्वभाव सुख नहीं।
बहुत अच्छा प्रश्न, बहुत सुंदर प्रश्न। एक बार ताली बजाइए इनके प्रश्न के लिए। ऐसे सुधी लोग बहुत ध्यान से शास्त्रों का अध्ययन करते हैं और उसमें से फिर कुछ चीजें निकाल कर लाते हैं। देखो, इसलिए प्रश्नोत्तरी का भी एक बड़ा अपना महत्व है, कथा का तो अपना महत्व है ही, पर इसमें भी बड़ी अच्छी अच्छी बातें निकल करके आती हैं, हमें भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो बाबूजी ने बहुत अच्छी बात कही है। देखिए, श्रीमद् भागवत में श्री विदुर जी महाराज मैत्रेय ऋषि से कहते हैं, जो आपने कहा है बिल्कुल उसी का श्लोक विदुर जी कह रहे हैं, सुखाय सुखाय कर्माणि करोति लोको न तै सुखम मान्य दुखम परम वा। यानी मनुष्य सुख के लिए प्रयत्न करता है पर वो सुखी नहीं होता है और ज्यादा अत्यधिक दुखी होता चला जाता है। जैसा कि अभी आपने कहा कि गीता में भगवान कह रहे हैं कि मनुष्य देह सुख रहित है, यह बात एकदम सत्य है, क्योंकि भगवान की वाणी है। सुख रहित ऐसे है कि आज हम सुखी होने के लिए कुछ किया और सुखी होने के लिए वो वस्तु हमें मिली भी, लेकिन उससे सुख बहुत दिनों तक नहीं मिला। थोड़े समय के लिए तो ठीक लगा, लेकिन फिर किसी दूसरे दुख से ग्रसित हो गए। तो कोई ना कोई दुख जीवन में बना ही रहता है, पूरी तरह से जीव दुख रहित नहीं हो सकता, हमेशा कोई ना कोई दुख से ग्रसित रहता है। संसार के सुख वैसे ही हैं जैसे कोई चर्म रोग हो जाए और उसके खुजलाते समय थोड़ा सा सुख मिलता है, खुजली हो रही है उसको खुजाएंगे तो बड़ा मीठी मीठी खुजली हो रही है तो थोड़ी देर अच्छा लगेगा, लेकिन क्या वो सुख है? बस खुजला लिया, उसके बाद तो उसमें जलन होने लग गई, रक्त आ गया। तो जैसे खुजली का क्षणिक सुख है, वैसे ही विषयों के संयोग से मिलने वाला सुख भी क्षणिक है। संसार में इस मानव देह को सुख नहीं है, हर समय कोई ना कोई व्याधि, कोई ना कोई रोग, कोई ना कोई दुख पीछे लगा रहता है। लेकिन सुखी होना है तो उसका एक ही उपाय है कि भगवान का आश्रय लेकर के भगवान के भजन में लग जाए तो सुखी हो जाएंगे। भगवान का भजन ही सुखी कर सकता है, बाकी सुखी होने का कोई उपाय नहीं है।
महाराज श्री, ये कोरोना काल में
जी
मैंने राम नाम जप लेखन का घर पे कार्य किया था और दो वर्ष तो कंटिन्यू चलाई।
जी।
इसके बाद गत दिसंबर में ऐसी कुछ प्रेरणा हुई कि लोगों को भी इससे जोड़ा जाए।
जी।
तो मैंने राम नाम जप लेखन की बैंक चालू की है गत दिसंबर में और पुस्तकें लेकर उनको निःशुल्क देती हैं और उनको जमा करा के मैं अभी परसों जब यहाँ वृंदावन आया तो मैंने 40 लाख जप लेखन की किताबें यहाँ शरणागत आश्रम में जमा की हैं, यहाँ वृंदावन में।
जी। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, क्या बात।
तो ये अचानक ये हो रहा ठाकुर जी इसको मैं किस रूप में लूं, ये क्या हो रहा है?
देखिए, नाम महाराज की कृपा है, नाम महाराज की कृपा है। भगवान का जो नाम है उसकी अनंत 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 महिमा है। आपने नाम के प्रति प्रेम रखा, नाम का लेखन किया और नाम लेखन किया तो नाम महाराज ने ही आपको प्रेरणा दी कि आप अपने द्वारा तो नाम लिख ही रहे हैं। हमें तो लगता है हनुमान जी की प्रेरणा रही होगी, क्योंकि ऐसे काम हनुमान जी ही करवाते हैं। आप तो लिख रहे हैं, पर राम नाम का और प्रचार हो तो और लोग भी राम नाम लिखें, अधिक से अधिक राम नाम लिखे जाएं और उन राम नामों का खूब प्रचार हो। हनुमान जी इस कार्य में अग्रगण्य रहते हैं, तो हनुमान जी की कृपा से आपका ये कार्य सब चल रहा है, बहुत ही अच्छी बात है।